छप्रा में सिस्टम की ऐसी लपरवाही है कि जिन्दा बृध को ही मृत घोशित कर दिया है मामला एकमा प्रखंड के चंचोरा पंचायत के वनसी छप्रा गाओ की है जहां सरकारी सिस्टम से हुई तक्नीकी गरबरी का खामियाजा दो बुजुर्क पिछले एक साल से भूगत रहे है चंचोरा पंचायत के वनसी छप्रा निवासी 85 वर्षी शुभ नरायन सिंग तथा 70 वर्षी विध्वा वशंती देवी का नाम पेंशन की लिस्ट से गायब कर दिया गया है और इसके साथ ही इन दोनों को लिस्ट में मृत घोशित कर दिया गया है मावले की जुनकारी होने के बाद से ही बृध के परीजन प्रखन कार्याले का चकर लगा कर ठक चुके हैं वही परीजनों द्वारा इसकी सूचना प्रखन विकास पताधीकारी को दी गई जिसके बाद फिर से जॉर्ज प्रक्रिया शुरू कर दी गई है आपको बता दे कि प्रती वर्ष सभी पेंशनल लाभुकों का जीवन प्रमानिक करन किया जाता है और इसी दोरान पिछले वर्ष इस प्रमानिक करन के दोरान ही आईटी सहायक की लपरवाही की कारण दोनों बृध को मृत वाले लिस्ट में डाल दिया गया था और दोनों मृत की पेंशन पर ब्रेक लग गई जब परिजन इसकी परताल करने प्रखंट कारयाले पहुचे तो आईटी सहायक दोरा दोनों को मृत बताये गया जबकि दोनों ही जिन्दा है अब इस मामले में जुलादिकारी ने संग्यान लिया है और लापरवाह कर्मियों पर करवाई की बात कही है आप खुद सुनिये डियम ने क्या कहा इकमा प्रखंट में इस परकार का एक मामला प्रकाश में आया है इसकी हमने जाज के रिए समंदेद अधिकारी पो बोला है जाज स्रिपोर्ट आने के बाद इसमें कारवाई की जाएगी उसमें देख लेना होगा कि किस परकार से ये बात सामने आई है यदि किसी अधिकारी किया जिख को किसी कर्मी की गलती होगी तो इसके ऊपर भी हम एतायसम तो कर्वाई करेंग熟 करने वाला उससा परत लेज़े हम जीन दा और हमारा नहीं हो हम जी अतनी परक्सर्ण को ज़िण ज़िछे कि एक साग्सी करें देखिये मेरे माताजी बसंती देवी और बाबा शुब नर्हाइंशी जी का पेंचन फर्वारी 2022 से बंद है हमको जब जनकारी होई तो हम ब्लॉक में गए ब्लॉक में गए तो पता किये कि क्यों बंद है आईटी सहायक मुहमद सयद के पास गये थे तो वो चेक करके हमारा अधारकाट से पता किया बताया कि इन लोगो तो मिर्ति घोस्त कर दिये गया है जबकि कि दोनों लोग जीवित हैं उसके बाद हम बोलें कि फिर चालू कैसे होगा तो हमसे डॉक्मेंट्स मांगा गया हम सारी डॉक्मेंट्स उपलब्द करा चुके हैं उसके बावजूद भी पिछले एक साथ से हमको परिसान किया जा रहा है और बताया है लोग कि उनका क्या कर हैं जो ज्यांच करके गया है उसमें कंप्यूटर ऑपरेटर के द्वारा गलती से उसमें मिर्द डाल दिया अभी ज्यांच के बाद भी जिसके कारण अभी प्रेंसन चालू नहीं हुआ है जिसके बाद हम वीडियो साहिब को वाट्सप के माध्यम से इस फरवड़ी 2023 को हम क कर रहे हैं और जिसमें जो दोसी होगा उसके पर करवाई होगी मेरा नाम विकास कुमार है